दोस्तों ये है स्वामी और फ्रेंट्स का चैप्टर फॉर्ट जिसके तीन चैप्टर में पहले अपलोड कर चुको हैं अगर आपने नहीं देखें तो उपर लिंक आ रही है इस पर क्लिक करके देख लीजे तो चैप्टर फॉर्ट की शुरुवात होती है बैडनस डे से यानि बुदुवार के दिन से अपने स्वामी को उसका कोई दोस्त नहीं मिला काफी देर तक उसने ढूंडा लेकिन एंड में जाकर के वो अपने दोस्तों शंकर सोमू और मतर से मिला उसने तो सोचा कि वो लोग स्कूल नहीं आ है अब ये लोग स्वामी के साथ बुरा बरताव करने लगे हैं इन लोगों ने स्वामी को अपने साथ खेल ले नहीं दिया ये लोग स्वामी को टेल यानि की पूँच कह करके बुला रहे हैं जैसे एक घदे और कुटे की होती है वैसे स्वामी को बहुत बुरा लगा जब स्वामी घर जा रहा था तो रास्ते में उसने सोमू को पकड़ लिया और कहा कि तुम लोग मेरे साथ ऐसा क्यूं कर रहे हो तो सोमू ने कहा कि क्लास के सभी बच्चे तुम्हे राजम की पूँच कह करके बुलाते हैं क्योंकि अब तुमने पुलिस सुप्रिटेंटेंट के बेटे से दोस्ती करके अपने पुराने दोस्तों को बुला दिया है दोस्तों ये experience स्वामी की जिंदगी का पहला जटका था कि लोग कितना जल्दी बदल जाते हैं सोमू जैसा लड़का जो उससे इतना friendly था उसका इतना अच्छा दोस्त था वो आज उससे कैसा बरताव कर रहा है अब स्वामी जब घर लोट रहा था तो एक नाले में पानी बह रहा था उसके घर के पास में तो स्वामी उस बहते हुए पानी को देख रहा था उसने एक paper boat बनाई यानि की कागच की नाओ तो उस कागच की नाओ में एक कीटी को रख दिया और उस नाओ को पानी में उतार दिया जैसे जैसे वो नाव पानी में बह रही थी, स्वामी बड़ा excited होकर के उसे देख रहा था, जो बहुत सारे dangerous turns से होकर के गुजर रही थी, finally उस बोट पर एक पेड की टहनी आकर के गिरी और वो नाव उलट गई, स्वामी ने देखा कि बोट के अंदर जो चीटी थी वो कहां उसने उस नाले में हट डाला, लेकिन उसे वो चीटी नहीं मिली, स्वामी को लगा कि वो चीटी मर गई होगी, तब स्वामी ने चीटी की आत्मा के शांती के लिए प्राथना की, अब दोस्तों कुछ दिनों के बाद, स्वामी के दोस्तों ने तो उससे दोस्ती तोड़ी लेकिन फिर भी उसे उमीद है कि वो लोग उसे फिर से बात करने लगेंगे कभी तो उसे लगता है कि वो लोग उसे वापस दोस्त बना लेंगे लेकिन कभी नहीं भी लगता वो स्कूल छुटने के बाद उनके पीछे पीछे जाता है लेकिन उन लोगों को अब स्वामी से फिर से दोस्ती नहीं करनी चैप्टर फॉर्थ क्लोजड चैप्टर फिफ्थ इस कमिंग सून